असीम खूबसूरती समेटे हिमाले परवत कई रहस्यमई कहानियों का घर है। अतीत में इस जील में लगभग 200 मनुश्यों के कंकाल पाए गए थे। जील के बरफीले पानी से बाहर निकलते हुए सैकड़ों कंकालों का द्रिश्य भयावर है। मास, गहने, बाल, और चमरे के कब्रों के टुकड़े अभी भी कुछ कंकालों से जुड़े हुए है। गंखा पुनसुम गंखा पुनसुम दुनिया भर में सबसे उंचे पहाडों में से एक है। इस पहाड से जुड़ी कई रहस्यमे कहानिया है। गंखा पुनसुम की सबसे रहस्यमे कहानियों में से एक यह है कि अब तक इस परवत को कभी भी नापा नहीं जा सका है। खोच सकने में भी असमर्त रहे गंखा पुनसुम भूटान तक फैला हुआ है भूटान के लोगों का ऐसा मानना है कि यहां हिम मानव का निवास है अगली जगह है गुरुडोंगमार लेक हिमालय में मौजूद दुनिया की ऐसे रहस्यमई जील है जिसके कुछ हिस्से को के हुए हो इसके पीछे एक प्रचलित कहानी है कि एक विशिष्ट तपस्वी गुरु तिबबत की यात्रा पर थे तब ही उनके साथ आये लोगों को प्यास लगी लेकिन आसपास पानी नहीं था तब उस विशिष्ट गुरु ने जील के एक हिस्से में अपने हाथों को र इखनिया है इसे सिदाश्रम भी कहा जाता है यह स्थान एक रहस्य में आश्रम है यह हमाले के गहरे रहस्य में जग़पर स्थित माना जाता है यहां योगी महां साधू और सिधर रहते हैं टृषियों की यह भूमी दिव्य ग्यान और अध्यात्मिक चेतना कस्थ थल्य य यह सभी भौगोलिक सर्वेक्षनों से बच गया है। कहानिया कहती हैं कि इस स्थान को केवल वे ही पा सकते हैं जो शुधर हैं और आध्यात्मिक विकास चाहते हैं। वहां रहने वाले योगियों के पास अकलपनिय शक्तियां हैं। अगला स्थान है नंदा देवी। नंदा देवी का अंसुलजा परमानु रहसे अपने आप में एक अजूबा है। नंदा देवी जो देश का दूसरा सबसे उंचा परवत और दुनिया का तेईस्वा सबसे उंचा परवत है। अपने आप में रहसे मई है। परमानु समवेधन उपकरन को इसके शिखर पर स्थापित करने का एक मिशन था इस उपकरन को ले जाने वाली टीम इसे नियत स्थान पर ले जाने में असमर्थ रही टीम उपकरन को एक स्थान पर सुरक्षित करने के बाद वापस लोटाई सुरक्षित रूप से रखा गया प्लुटोनियम का पूरा स्टॉक गायब हो गया यह आज तक नहीं मिला यह क्षेत्र कई दशकों से बन पड़ा है अगला विशे है ब्रोपपा जो अंतिम शुध आरे जाती के रूप में जानी जाती है यह जम्मू कश्मीर क्षेत्र के सुदूर स्थानों में इंडो आरेन लोगों का एक छोटा समुधाय है वे मूल आरे जाती की अंतिम जन जाती हैं लगभग 5,000 वर्ष पुरानी आरेों को उतकृष्ट विशेशताओं के साथ मास्टर रेस माना जाता है इनकी जनसंख्या चार गावों तक सीमित है इसमें 2000 लोग शामिल है और उनके अपने अजीबो गरीब रिवाज है चर्म पत्र पारम पर एक ब्रोपा पोशाक है और लोगों के चेहरे यूरोपीय विशेशताओं से मिलते जुलते है विभिन देशों की महिलाएं यहां केवल शुध आर्यों द्वारा गर्भवती होने के लिए आती है यहां खुले सेक्स को बढ़ावा दिया जाता है क्योंकि चार गावों के बाहर किसी को भी शादी करने की अजाज़त नहीं है यह सांस्कृतिक रूप से अपने जंजाती की रक्षा करने का एक तरीका है अगली जगह है पारो ताक्त संग दा टाइगर्स नैस्ट 1692 में निर्मित इसे टाइगर का घोंसला या दा टाइगर्स नैस्ट नाम मिला क्योंकि कहानी बताती है कि गुरू पद्मसंभव ने यहां एक गुफा में एक बाग पर बैटकर ध्यान लगाने के लिए उडान भरी थी यह मट एक बहुत ही खड़ी चटान के किनारे स्थित है जिस पर अब भी चड़ना बहुत कठिन है तो गुरू पद्मसंभव के परिवहन के साधन की कहानी सच भी हो सकती है उन्होंने तीन साल, तीन महीने, तीन सप्ता, तीन दिन और तीन घंटे तक ध्यान किया यह कुछ ऐसा है जो अपने आप में एक रहसे है अगली जगह है ओम परवत इस परवत का सबसे आकरशक रहसे बर्फ का अविश्वसनिय जमाव है बर्फ का यह प्राकृतिक जमाव पहार की काली प्रिष्ट भूमी के सामने ओम का आभास कराता है ओम को बहुत पवित्र माना जाता है क्योंकि यह एक बहुत शक्तिशाली आध्यात में कूर्जा को प्रतिध्वनित करता है ओम प्रित्वी के कमपन के समान 7.8-3 हट्स पर कमपन करता है अगली जगह है कैलाश परवत जो पुरानों में बहुत प्रिसिध है समुद्र तल से 21,000 फीट की उचाई पर स्थित कैलाश परवत कई रहस्यों का घर है हिंदू धर्म में कैलाश परवत को भगवान शिव का निवास माना जाता है तिब्वतियों का मानना है कि यह उनके ध्यान देवता डेमचोग का निवास स्थान है जबकि जैनियों का मानना है कि यह वह स्थान था जहां उनके पहले तीर्थंकर ने निर्वान प्राप्त किया था यह अलग-अलग मानने ताएं और नजरिये इसे और रहस्यमय बनाते हैं जो लोग उस पर चड़ने की कोशिश कर चुके हैं उनका कहना है कि पहाड अपना स्थान बदलता रहता है शिखर तक पहुँचने के लिए किये गए हर अभियान ने बताया है कि यह लगातार स्थिती बदलता रहता है शिखर कभी नहीं मिला, रहस्य से यहीं खत्म नहीं होता सूर्य के आकार की मांसरोवर जील का रंग तर्ट में नीले से मध्यमे पन्ना की तरह हरा हो जाता है राक्षस ताल नामक निचली जील एक अर्धचंद के आकार में है ये दोनों जीले क्रमशा सकारात्मक और नकारात्मक उर्जाओं का प्रतिनिधित्व करती है कैलाश पर्वत को एकसिस मुंडी कहा जाता है भौतिक और अध्यात्मिक दुनिया के बीच संबंध प्रदान करने वाली दुनिया की धुरी वैग्यानिक रूप से ये हप्रत्वी की धुरी पर है लोगों का मानना है कि ये सारे जीवन को जीवित रख रहा है और वातावरन को बनाए रख रहा है ये हप्रत्वी के धुरूगों के साथ तालमेल में है और स्टोन हैंज युनाइटिट किंग्डम के प्राचीन समारक से ठीक 6666 किलोमीटर दूर स्थित है यही आयाम उत्तरी धुरूव की ओर जाता है जो की परवत से भी 6666 किलोमीटर दूर है और दक्षनी धुरूव के साथ दूरी बिल्कुल दोगुनी है जो शिखर से ठीक 13332 किलोमीटर दूर है अगली जगह है गोमुक माउट ओफ अकाउं यह हिमाले के सबसे बड़े गलेशियरों में से एक है गोमुक बिल्कुल गाई के मूँझ जैसा दिखता है और इसलिए इसका ऐसा नाम है यह एक बहुत ही पवित्र स्थान है जहां कई संत, साधू और धार्मिक लोग पूजा करने जाते हैं ऐसी माननता है कि जो कोई भी दूशित मन या शरीर या बुरे इरादों के साथ वहां जाता है उसे गंभीर भयावहता का अनुभव होगा हलांकि 2016 में भारी बारिश की वजह से एक ग्लेशियर ढह गया और भगया गोमुक का अगला सिरा अब नहीं दिखता गोमुक तपोवन की यात्रा का शुरुवाती बिंदु भी है तपोवन गंगोत्री ग्लेशियर के उपर का क्षेत्र है और धार्मिक रूप से महत्वपून स्थान है यह आध्यात्मिक तपस्या का वंस्थल है आपको यह जानकारी कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं